देख रहे हैं headlines live news और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद रफ़ी। आज हम बात करेंगे दिल्ली में बढ़ते हुए प्रदूषण को लेकर कि जिस तरह से दिल्ली का प्रदूषण लगातार दम घोटू होता जा रहा है कि आज सीनियर सिटीजन सांस लेना दूभर हो रहा है और साथ में ही आने वाले पर्व भी हैं, जिन पर्वों पर बम पटाखे इस तरह के जो सेलिब्रेशन जश्न में शामिल किए जाते हैं। तो आज के जो हमारी जो चर्चा है, आज हम बात करेंगे, हमारे साथ जो खास मेहमान मौजूद हैं एडवोकेट जाने माने सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं मनोज शर्मा जी। सर, आपका स्वागत है इस चर्चा में।
धन्यवाद मोहम्मद रफ़ी जी, आपने मुझे आमंत्रित किया। मैं दिल की गहराइयों से आपका सम्मान करता हूँ और आपने मुझे अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया, उसके लिए मैं आपका धन्यवाद देता हूँ आपका।
शुक्रिया। आ, आ, शर्मा जी, हम ये जानना चाहते हैं कि जिस तरह से देख रहे हैं कि पूरी दिल्ली के अंदर जो वायु प्रदूषण है वो इतना बुरा हो रखा है कि सांस लेना भी दूभर है, और ये लगातार इस तरह का जो माहौल है, हर साल जब दिवाली का जब समय आता है तो दिवाली से पहले ये जो हवा में जो प्रदूषण जो फैल जाता है, आखिर इसके फैलने के कारणों को आप क्या देखते हैं और ऐसे प्रदूषण पर दिल्ली सरकार किस तरह से रोकथाम कर पा रही है, कैसे देख रहे हैं आप?
मोहम्मद रफ़ी जी, जो आपने सवाल किया है, ये जो सवाल है आज दिल्ली की जनता है, हर व्यक्ति के मुंह पर ये सवाल है, क्योंकि दिल्ली हमारे देश की राजधानी है और दिल्ली में सभी लोग यहाँ पर रहते हैं और विभिन्न राज्यों से यहाँ पर रोजी रोटी कमाने के लिए भी आते हैं। आज दिल्ली का ये हाल है कि दिल्ली के अंदर चाहे वो बच्चा है, चाहे वो जवान है, बुजुर्ग है, महिला बहनें हैं हमारी या बुजुर्ग महिलाएं हैं, उन सबको सांस लेने में दिक्कत हो रही है। और वायु प्रदूषण इतना इस समय इतना ज़्यादा है कि हर एक व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मेरी जो जान है ना, वो जोखिम में पड़ गई है। और मैं खुद इस चीज़ को फील करता हूँ कि आज कई तरह की गंभीर बीमारियाँ इस वायु प्रदूषण के तहत हमारे दिल्ली शहर में व्यापक रूप में फैल गई हैं। अगर आप देखोगे दिल्ली के जितने भी अस्पताल हैं वहाँ पर लाइन लगी हुई है, किसी व्यक्ति को फीवर हो गया है, किसी व्यक्ति की आंखें सूज गई हैं, कोई व्यक्ति दमा का मरीज हो गया है और कोई खांसी का मरीज हो गया है। आप ये कह सकते हो कि इस टाइम पूरी दिल्ली का हर एक व्यक्ति किसी ना किसी गंभीर बीमारी से या तो पीड़ित है या पीड़ित होने जा रहा है। और इसके बाद जो है दिल्ली के जो स्कूल हैं उनका बड़ा बुरा हाल है। आज हमारे छोटे बच्चे, नवजात बच्चे जो अभी अभी पैदा हुए हैं, वो किस प्रकार से सांस लेंगे?
और उनकी जान को कितना खतरा है वो ही जानते हैं।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि दिल्ली के अंदर बहुत स्कूल हैं और जो है बोर्ड की परीक्षाएं और बच्चों के इस टाइम पीटी टेस्ट चल रहे हैं।
बिल्कुल।
दस
लेकिन लेकिन शर्मा जी, मैं आपको रोक के ये सवाल करना चाहता हूँ। पहला तो ये सवाल यह है कि ये जो वायु प्रदूषण है इसको हम प्राकृतिक तौर पे मानेंगे या फिर दिल्ली सरकार का भी कहीं ना कहीं फेलियर देखते हैं आप?
देखो मोहम्मद रफ़ी जी, एक बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से है, पिछले नौ दस वर्षों से दिल्ली की कमान एक पार्टी के पास है और हर साल इस तरह की घटनाएं दिवाली के मौक़ों पर ही की जाती हैं। अगर आपको ये पता है तो आपने दिल्ली की जनता के लिए, दिल्ली के स्वास्थ्य के लिए, दिल्ली की जनता के स्वास्थ्य के लिए आपने पहले से ही कोई अच्छे कदम क्यों नहीं उठाए? आज आप ओड इवन पॉलिसी की बात कर रहे हो, ये आपकी सोची समझी एक, आप गुमराह कर रहे हो जनता को।
जी। नहीं, देखिए, अभी जब वायु प्रदूषण फैल रहा है, दिल्ली सरकार कहीं ना कहीं उसकी रोकथाम के लिए अपना काम कर रही है। उन्होंने ओड इवन लाने का काम किया, स्कूल को बंद करने का काम किया ताकि ये प्रदूषण जो है उससे जो छोटे बच्चे हैं वो प्रभावित ना हो। तो इसको आप सरकार का एक अच्छा कदम मानेंगे कि नहीं मानेंगे?
ये सरकार का कदम है, किंतु क्या इस कदम को, क्या बच्चों की पढ़ाई को, क्या दिल्ली की जनता का जो स्वास्थ्य बिगड़ रहा है उसके लिए आप पहले से पर्यावरण मंत्रालय के साथ मिलकर या जो हमारी एनजीओज हैं इसमें कार्य कर रही हैं उनके साथ मिलकर क्या इस पॉल्यूशन को कम नहीं कर सकते थे? क्यों? क्योंकि ये कोई एक उपाय नहीं है कि आज आपने दस दिन के लिए स्कूल बंद कर दिए, आज आपने बीस दिन के लिए स्कूल बंद कर दिए, आज आपने ओड इवन पॉलिसी लिया है। क्या ओड इवन पॉलिसी से आप प्रदूषण कम कर लोगे? आपको इसके लिए पहले से ही एक दो महीने पहले आपको पूरा स्पष्ट रूप से पर्यावरण मंत्रालय के साथ मिलकर, एनजीओ के साथ मिलकर और दिल्ली की आम जनता का हर व्यक्ति नागरिक के साथ मीटिंग करनी चाहिए थी और उसका एक सुझाव के तौर पर उसका एक समस्या का हल निकालना चाहिए था। मेरी राय यह है कि दिल्ली सरकार कोई ना कोई बहाना लगाकर कि हरियाणा के अंदर लोग अपनी फसल जला रहे हैं, लोग इसे बोलते हैं पंजाब में फसल जला रहे हैं, लोग राजस्थान में फसल जला रहे हैं, जिसकी वजह से दिल्ली की जो वायु है वो प्रदूषित हो रही है।
ठीक है। पराली जलाने का मामला आता है। जी। हाँ।
मैं स्पष्ट रूप से यहाँ कहना चाहूँगा कि दिल्ली के पास सबसे पहले जो स्टेट है वो हरियाणा है और हरियाणा के अंदर किसी भी प्रकार से पराली को जलाया नहीं जा रहा, ऐसी सूचना न्यूज़ के माध्यम से मिल रही है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
दिल्ली का जो प्रदूषण, वायु प्रदूषण है, दिल्ली की हालात इस टाइम वायु की वजह से जो खराब हो रहे हैं, उसकी संपूर्ण रूप से जिम्मेदार दिल्ली सरकार है। दिल्ली सरकार को समय पे सजग होना चाहिए था और समय लेते हुए ही इस पर्यावरण को ठीक करके दिल्ली की जनता के स्वास्थ्य का ख्याल रखना चाहिए था, मेरा ये कहना है।
बिल्कुल, आपने जो बताया, लेकिन सवाल यहाँ पर मैं एक बार दोहराना चाहूँगा कि जिस तरह से पराली को एक मुद्दा बताया जाता है कि पराली जलाने से जो वायु में प्रदूषण होता है उसका दिल्ली में फ़र्क देखने को मिलता है, तो क्या आप ये मानते हैं कि पराली ही एक अकेला मुद्दा नहीं है वायु प्रदूषण का?
पराली दिल्ली में तो पराली जल, जल जलाने का कोई प्रावधान है नहीं, और दिल्ली के जितने भी बॉर्डर्स हैं वहाँ पर कोई पराली जलाता भी नहीं है, जो भी हमारे विलेज एरियाज़ हैं।
जी। जी।
उसके साथ जो है दिल्ली के अंदर जो बढ़ता हुआ ट्रैफिक का जो संचालन है वो भी एक वजह है पॉल्यूशन के लिए।
जी। तो उसके लिए तो दिल्ली सरकार ओड इवन ला ही रही है ना, इसीलिए जिसकी जाकर ट्रैफिक यातायात वाहन अगर प्रदूषण का एक स्रोत है तो उसको रोकने का काम तो किया जा रहा है।
देखो मोहम्मद रफ़ी जी, मोहम्मद रफ़ी जी पाँच सात दिन के लिए, दस दिन के लिए आठ ओड इवन की फैसिलिटी लाकर दिल्ली की जनता को गुमराह नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो है अभी दिवाली है, छोटी दिवाली है, बड़ी दिवाली है, धनतेरस है, भैया दूज है और छठ पूजा है।
जी। जी।
इन सभी त्योहारों का सभी धर्मों के समुदाय के लिए विशेष महत्व है और इसमें जनता इसे बोलते हैं अधिक से अधिक मात्रा में इकट्ठी होकर कलेक्टिव वे के होकर अंदर इस त्योहारों को मनाती है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
किंतु जब हम अपने त्योहारों को भी प्रदूषण की वजह से नहीं मना पाएंगे तो स्पष्ट रूप से उसकी जिम्मेदारी आप किसे मानते हैं?
जी।
और हम अपने त्योहारों को, अपने बच्चों को पटाखों भी हम नहीं जला पा रहे, चलो वायु प्रदूषण होता है हम नहीं जलाएंगे, किंतु क्या दिल्ली सरकार को समय पर रहते हुए क्या इनको पता नहीं है कि आने वाले समय के अंदर ये त्यौहार आने वाले हैं?
जी। बिल्कुल।
तो हमें पहले से ही पर्यावरण मंत्रालय है, क्या बहुत ऐसी बहुत ही एन जी ओज हैं जो पर्यावरण के क्षेत्र में सक्रिय रूप से कार्य कर रही हैं, या कोई पानी का प्रबंध कराकर पूरी दिल्ली के अंदर जो पेड़ पौधे हैं उनके ऊपर पानी का छिड़काव करके, या कोई भी पर्यावरण मंत्रालय से कोई सुरक्षा और सलाह लेकर इस पर्यावरण को रोकने के लिए अगर दिल्ली सरकार द्वारा प्रयास किया जाता तो मैं ये समझता हूं कि ये दिल्ली की जनता के लिए और हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा कार्य रहता।
बिल्कुल। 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 जी। बिल्कुल।
इस, इसके लिए पूर्ण रूप से जो दोषी है वो दिल्ली सरकार दोषी है और स्कूलों को बंद करने से और इवन लागू करने से ये केवल आप अपनी नाकामयाबी को और अपनी असफलता को छुपाने का प्रयास कर रहे हो।